हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो वीडियो है वो self grooming का है। self grooming भी बहुत ज़रूरी होती है। एक हाउसवाइफ हो या वर्किंग वुमेन हो, खुद के लिए थोड़ा सा टाइम निकालना ना बहुत अच्छा हमें फील करवाता है। साथ ही रिफ़्रेश हो जाते हैं कि हाँ, कुछ तो हमने अपनी स्किन के लिए अपने लिए किया है। तो बस आज का जो वीडियो है उसी के लिए मोटिवेट करने के लिए आया है। तो मैंने अपना जितना भी self grooming का काम था एक ही दिन में <laughs> किया। तो सबसे पहले तो सुबह सुबह के जितने काम हैं वो सब फिनिश किए, लंच और नाश्ता सबका सब बनाया। उसके बाद ज़रूरी होता है कि बच्चों को भी ना टाइम से आप फीड करवा दो। तो ये मैं अर्नव के लिए चाट बना के दे रही थी उसको। ऐसे तो बच्चे देखो ये जो मोट स्प्राउट्स होते हैं ये सब ना उनको खाने में बहुत ही ज़ोर आता है। तो आप कुछ थोड़ा सा इनोवेटिव करके दे देते हो ना तो वो बहुत ही चाव से खा लेते हैं और आपको भी ऐसे लगता है कि हाँ चलो कुछ तो उनको ढंग का हमने दिया है, कुछ तो हेल्दी उनको दिया है। तो मेरा तो यही तरीका रहता है उनको मोठ ये सब खिलाने का, या तो पराठे में बना देती हूँ मैं, या फिर इस तरीके से ना प्याज दही ये सब डालकर चाट बना देते हैं तो वो बहुत ही चाव से खा लेते हैं। तो ये अर्नव का चाट जो है बिल्कुल रेडी है। उसका पेट भर दूँ तो बस ऐसे लगता है कि हाँ अब वो मुझे तसल्ली से कुछ करने देगा, अदरवाइज़ तो बीच बीच में उसके अपने ही टेंट्रम चलते रहते हैं, मम्मा ये कर दो, मम्मा वो कर दो, मम्मा ऐसे, मम्मा वैसे, तो वो करने नहीं देता है कुछ भी। तो आपको ये चाट कैसा लगा, आप भी बच्चों को ना ऐसा कुछ करके दे सकते हो। तो जो मैं बोल रही हूँ आपको कि self grooming के लिए ना एक टाइम आपको डिसाइड करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आप अपना जितने भी आ, काम हैं वो पहले फिनिश करो और उसके बाद बच्चों को <laughs> बिल्कुल बच्चों को सबसे पहले खाना खिला दो ताकि वो आपको डिस्टर्ब ना करें। और अर्नव को तो ये चाट बहुत पसंद आ गया और वो लेकर भाग गया। मैंने उसको बोला कि बाय तो कर दो कम से कम, तो फिर वापस आके बाय करके जा रहा है वो। <laughs> तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं अपना self grooming वाला काम। तो सारे काम फिनिश करने के बाद मैं चली हूँ यहाँ पे एलोवेरा लेने, और एलोवेरा जो है वो इस तरफ रख दिया है हमने पौधा। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी धूप उसको मिल जाती है, काफ़ी अच्छी हवा यहाँ पे है, तो काफ़ी अच्छे से ग्रो हमारा एलोवेरा कर रहा है। तो उसी में से एक डाली मैंने ले ली। अब इसी से मैं हेयर मास्क भी बनाऊंगी और फेस मास्क भी बनाऊंगी। तो एलोवेरा ले लिया है, इसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया पहले तो, ताकि कोई मिट्टी ना रहे। और जो भी आप मास्क प्रिपेयर कर रहे हो ना, हमेशा याद रखो कि उनको आप जस्ट आप जब अप्लाई कर रहे हो ना तभी बनाओ। ऐसे फ्रेश फ्रेश बना के लगाते हैं ना तो उसका एक अलग ही खुशबू रहती है, साथ ही गुण भी बहुत ज़्यादा वो करता है। तो बस एलोवेरा का ऊपर का छिलका मैंने ऐसे ही हटा दिया। अब इसको क्या करेंगे, जितना भी इसका ऐसे गुद्दा है ना वो हमें पल्प ऐसे निकाल लेना है। तो ऐसे ऐसे करके निकालते हो ना तो एकदम जेल जैसा निकलता है, जैसे मार्केट से हम जेल लेके आते हैं ना, बस वैसा ही ये बन जाता है। देखो इस तरीके से। तो आपको ना मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं होती, एकदम ताज़ा ताज़ा आप लेकर आओ। तो ये मैं बना रही हूँ हेयर मास्क। तो हेयर मास्क के लिए थोड़ा सा एलोवेरा ये मैंने ज़्यादा लिया है, इसमें मैंने डालना है यहाँ पे दही। तो दही आप अपने बालों की लंबाई के हिसाब से बना लो। मेरे बाल आजकल छोटे ही हैं इसलिए मैंने थोड़ा ही ये बनाया है, I think आ जाएगा। <laughs> उसके बाद थोड़ा सा कम पड़ा था वैसे, लेकिन ठीक था, <laughs> पूरा स्कैल्प पे अप्लाई हो गया था। फिर मैंने इसमें मिलाया थोड़ा सा सरसों का तेल। आप सरसों का तेल नहीं मिलाना चाहते तो नारियल का तेल या जो भी आप तेल यूज़ करते हैं वो आप ले सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देखो ये ना बिल्कुल एक अच्छा हेयर मास्क बन गया है। ये देखो है ना, एकदम बड़ा बढ़िया सा एकदम जेल जो है वो इसका अच्छे से प्रिपेयर हो गया है। तो चलिए फटाफट से इसको अप्लाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले जब हम ये अप्लाई करेंगे तो उससे पहले ज़रूरी है कि हम अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लें, ताकि जितने भी उनकी उलझने हैं वो निकल जाएं और आपका जो मास्क है वो अच्छे से लगे, इवनली लगे वो। तो उसके लिए आपको कॉम्ब करना बहुत ज़रूरी है। और छोटे बाल हो गए हैं तो <laughs> मुझे ऐसा लगता है कि अब मैं इनके अच्छे से केयर कर सकती हूँ। जो भी चीज़ अप्लाई करूँगी ना वो कम से थोड़ी ही <laughs> अप्लाई करनी पड़ेगी, क्योंकि बड़े बालों में ना बड़ी दिक्कत हो जाती थी मुझे अप्लाई करने में भी। तो देखो खुद से ही अप्लाई मैं हमेशा करती हूँ। आपको आपने देखे होंगे मेरे <laughs> वीडियोस, उसमें मेहंदी और सब में कितनी दिक्कत होती थी मुझे बड़े बालों में उनको लगाने में। इसीलिए इस बार ना मैं अभी छोटे ही बाल करवा के आ गई ताकि मैं इनकी थोड़ी सी केयर करूँ। और काफ़ी अभी एक्चुअली पता नहीं क्यों कभी मेरे इतने बाल झड़े नहीं थे, इस बार बहुत ज़्यादा झड़ रहे थे, तो मुझे बहुत टेंशन हो गई थी बालों की, इसलिए केयर करना बहुत ज़रूरी था। तो अभी इसको पूरा अच्छे से स्कैल्प पे ना लगा लूँगी, पूरे बालों में आ जाना चाहिए। हालांकि लास्ट में थोड़ा सा मुझे ना कम पड़ गया था, बट फिर इतना टाइम नहीं था कि मैं वापस ये बनाऊँ और लगाऊँ। तो जितना मुझसे हुआ उतना ही मैं लगा लिया इसको, और बस उसको अच्छे से ना फिर मसाज देनी है। तो आप किस तरीके से हेयर मास्क बनाते हो या रेडीमेड लेकर आते हो, कौन सी कंपनी का लाते हो, कौन सा सही रहता है झड़ते हुए बालों के लिए, प्लीज़ मुझे एक बार ज़रूर बताना। हालांकि अभी सच कहूँ तो थोड़ा सा मेरा जो हेयर फॉल है वो कम हुआ है, शायद तो इस मास्क की वजह से या फिर बाल छोटे <laughs> करवा लिए तो उलझते भी कम है एक्चुअली, तो उस वजह से भी हो सकता है, क्योंकि लंबे बाल ना मेरे बहुत ज़्यादा उलझते थे, तो वो भी एक प्रॉब्लम थी बाल टूटने की। बट अब कम उलझते हैं तो कम टूटते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इसको लगा लिया है, पूरा कटोरी में जो था ना वो भी अच्छे से लगा लिया। अब क्या करेंगे, जो हेयर मास्क है वो तो अप्लाई हो गया, अब इसको ना हल्के हल्के हाथों से मैं इस तरीके से ना थोड़ा मसाज करूँगी। तो जो स्कैल्प है वो भी स्मूथ हो जाएगा क्योंकि इसमें दही है, एलोवेरा है और साथ ही तेल है तो उस वजह से पूरा चिकनाई जो है अंदर तक हमारी जाएगी तो बाल भी एकदम अच्छे से चिकने चिकने रहेंगे और स्कैल्प पे भी ना डैंड्रफ की प्रॉब्लम, बाल झड़ने की प्रॉब्लम सब में ही राहत मिलेगी। तो अभी मैं चेहरा धो लूँगी और धोने के बाद अभी वापस से हम चलेंगे किचन में और बना लेंगे हमारा हेयर मास्क। तो है I mean face mask hair mask तो लग चुका, फेस मास्क बनाना है अभी। तो यहाँ पे मैंने लिया डेढ़ चम्मच बेसन। बेसन में मैं फिर से वही एलोवेरा यूज़ कर रही हूँ, उसका ही वापस मैं यहाँ पे जेल निकाल रही हूँ। थोड़ा सा मेरा दही बच गया था तो दही मैं ऐड कर लूँगी इसमें। तो ये लीजिए, आराम से एकदम ऐसे हल्के हल्के हाथों से आप इसको ऐसे कुरेदोगे ना तो बहुत ही अच्छा जेल आपका निकल आता है इससे और बहुत ही ये अच्छा रहता है। जो आप रेडीमेड लेकर आते हो ना उससे तो बहुत ही ये नेचुरल अच्छा रहता है। दही के बाद इसमें डाली मैंने थोड़ी हल्दी। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा मुझे गाढ़ा लगा तो मैंने थोड़ा एलोवेरा जेल और इसमें मिलाया और एक बहुत ज़्यादा आपको लिक्विड ही नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखना है वैसे तो। अच्छे से आपके चेहरे पे अप्लाई हो जाए। तो देखो अभी थोड़ा हल्का सा मुझे लगा कि थोड़ा एलोवेरा जेल और चला जाएगा इसके अंदर, तो मैंने थोड़ा सा और मिलाया और फिर इसको मिक्स किया। तो काफ़ी सही सा मुझे ये एक फेस मास्क लगा और काफ़ी अच्छा लगता है मुझे तो जब मैं घर पे ही ऐसी चीज़ें बना के लगाती हूँ तो काफ़ी सही रहते हैं वो। आपको नेचुरल प्रोडक्ट्स यूज़ करने चाहिए, जो भी आपकी किचन में ही आपको इतनी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, वो ना तो उनसे बहुत ऐसे साइड इफ़ेक्ट होते हैं और ना ही आपके पैसे चले जाते हैं। <laughs> तो वो फाइनेंशियली भी आपको ना ज़्यादा नुकसान नहीं करते हैं। तो चलिए अभी फेस मास्क लगा लेते हैं। तो सबसे पहले ज़रूरी है अपना अच्छे से जो चेहरा है उसको धोएँ ताकि बिल्कुल भी इस पर गंदगी ना हो और आप जो भी आ, मास्क लगा रहे हो वो अच्छे से आपको सारे अपने जो गुण हैं वो आपकी स्किन के अंदर चले जाएं। अभी देखो मैं इसको हाथों से ही अप्लाई कर रही हूँ, मेरे पास कोई ब्रश तो है नहीं तो मैं हाथों से ही इसको अप्लाई करूँगी और मोटा मोटा जितना भी हो सकता है मैं इसको अपने पूरे चेहरे पे लगा लूँगी, गर्दन पे भी लगाऊंगी। फिर थोड़ा सा बच गया था तो मैंने हाथों पे भी लगा लिया। एक्चुअली मैं इस टाइम पे नहा चुकी थी, सुबह के सारे काम करने होते हैं तो नहाना भी ज़रूरी होता है सुबह सुबह। तो नहाने के बाद ये सारे काम कर रही हूँ तो थोड़ा सा ना ऐसे लग रहा था कि कैसे मतलब मेरे कपड़े <laughs> वापस मुझे धोने ना पड़े, तो इस तरीके से मुझे लगाना था। और ये लीजिए पूरा जो मास्क है वो मैंने लगा लिया, थोड़ा गर्दन पे भी लगा लिया है। अब ये बच गया तो इसको हाथों पे लगा लेंगे। तो उससे पहले सबसे पहले तो ये स्वेटर निकालनी पड़ेगी मुझे। अब तो इनफैक्ट थोड़ी थोड़ी गर्मियाँ आ गई हैं, लेकिन ये वीडियो जो है मैंने 15 डेज़ पहले शूट किया था।
और इसको डालने का मौका मिला नहीं मुझे <laughs> बट अब मैं सोच रही थी कि मैं इसको डाल ही दूँ, इससे पहले कि गर्मी आ जाए <laughs> वरना फिर गर्मियों में लगेगा कि अभी स्वेटर पहन के बैठी हूँ, बट ऐसा नहीं है। तो बस मेरा जो मास्क है वो पूरा लग चुका है। अब क्या करेंगे, हाथ में धोकर आ गई हूँ। अभी मैंने ले लिया है कॉटन और कॉटन पे मैं डालूँगी थोड़ा सा गुलाब जल और आँखों पे रख लूँगी, तो आँखों को भी एक राहत सी मिलेगी, सुकून मिलेगा। और बस फिर इसको ट्वेंटी मिनट्स मैं रखूँगी अपने चेहरे पे और जो हेयर मास्क है उसको तकरीबन फोर्टी फाइव मिनट्स रखूँगी, उसके बाद अच्छे से वॉश कर दूँगी। तो चलिए अभी अपनी आँखों पे रख लेते हैं ये दो कॉटन के बॉल और ये लीजिए, एकदम लग रही हूँ ना कार्टून। जी हाँ, थोड़ा सा ऐसे लगता है कार्टून जैसा। और अच्छे से वॉश करके आ गई हूँ मैं चेहरा भी और अपने बाल भी। तो चेहरे पे थोड़ी सी कर लेते हैं मसाज, क्योंकि चेहरे पे लगाया था हमने मास्क, तो थोड़ा सा ना मॉइस्चराइज़ करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो ये गुलाब जल, इसको पूरा मैं टैप टैप करके सुखाऊंगी ताकि अच्छे से ये पोर्स पे अंदर तक चला जाए और जो ब्लड सर्कुलेशन है चेहरे का वो भी अच्छे से पूरे चेहरे पे हो और जो दाग धब्बे हैं वो भी इससे काफ़ी कम हो जाते हैं। तो ये लीजिए, अच्छे से पूरा टैप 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 करके इसको करना है पूरा। जब ये ड्राई ड्राई सा हो जाएगा ना, उसके बाद हल्के हाथों से थोड़ा सा मसाज कर देनी है इस तरीके से। फिर हम करेंगे इसको मॉइस्चराइज़। तो मॉइस्चराइज़र लगा लेंगे, जो भी आप अपना अप्लाई करते हो ना बस वो ही लगा लो। तो ये ना मतलब ऐसे देखो, मैं कोई है ना वो नहीं हूँ कि मैं आ, कोई आ, मैंने पार्लर खोल रखा है या ऐसे कोई भी कोर्स मैंने कर रखा है <laughs> जिससे मैं आपको self grooming के टिप्स दे सकूँ। बस मैं अपनी रूटीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं क्या-क्या करती रहती हूँ अपने स्किन के लिए, बालों के लिए, अपने आप के लिए। तो वो थोड़ा सा आपके साथ शेयर करने की कोशिश कर रही हूँ। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप क्या करते हो आप वो करो, <laughs> मैं जो करती हूँ वो मैं कर रही हूँ। तो अच्छे से ना कुछ कुछ ऐसे फेस मसाज के इनके ना वीडियोस में देखती रहती हूँ, मुझे बड़ा ही मज़ा आता है ये सब चीज़ें करने में। तो अच्छा सा एक रिलैक्स सा फील होता है, कुछ अपने लिए कर लेते हैं तो। तो पूरा अपना चेहरे को मैंने देखो किस तरीके से बड़ी शिद्दत के साथ मसाज दी है। वाह, मज़े आ गए, अभी देख कर ही मज़े आ गए कि कुछ तो मेहनत करी है मैंने अपने आप के लिए। चलो हो गया, देखो पूरा पीछे तक मैं पूरा ब्लड को खींच खींच कर ले गई हूँ। ये लीजिए, थोड़ा सा अब लिप बाम लगा लेंगे। होठों पे भी मैंने लगाया था जो मास्क था वो, उसको भी रगड़ के मैंने निकाला था, तो इसलिए थोड़ा लिप बाम लगाना भी ज़रूरी है। और ये लीजिए, सारी चीज़ें अपनी जगह पे रखना फिर से ज़रूरी है, अदरवाइज़ फैला फैला लगता है। अब आईब्रो और अपर लिप्स हैं वो शाम को चलेंगे, ठीक है। फ़िलहाल बालों का कर लेते हैं सही से। अभी ये गीले हैं तो इनको अच्छे से ड्राई करेंगे। मैं हमेशा तौलिए से ही बस पोंछ लेती हूँ अच्छे से, और विंटर्स में तो धूप में जाके बैठ जाती हूँ, बट गर्मियों में इनको नेचुरली वैसे ही सूखने देती हूँ।
ड्रायर मैं यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि इससे बाल रूखे हो जाते हैं और दो मुँहे हो जाते हैं तो मुझे ड्रायर यूज़ करना पसंद नहीं है इतना। तो मैं ड्रायर यूज़ नहीं करती, भले वो विंटर्स हो या समर्स जो भी हों। और ये लीजिए, बाल जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा खिले खिले और अच्छे से लग रहे थे। और बस हो गई मेरी self grooming, अभी बाकी है थोड़ी सी, रुको रुको। <laughs> तो फिर शाम को मैं गई थी पार्लर, जहाँ पे मैंने अपना आईब्रो एंड अपर लिप्स करवाए। तो जितने भी अनवांटेड हेयर है ना, उनको भी रिमूव रिमूव <laughs> करवाना ज़रूरी है, क्योंकि वो थोड़ा सा ना आपका जो कॉन्फिडेंस है ना वो डाउन कर देते हैं। तो अपने कॉन्फिडेंस के लिए ना ये भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए खुद से ना हो तो पार्लर चले जाना चाहिए। और जितना हो सके अपना खुद का काम ना, जैसे थोड़ी बहुत मसाज हुई, थोड़ा you know बालों के लिए ये सब ना खुद कर लेना चाहिए, वरना बहुत पैसे लगते हैं भाई <laughs> बाहर से करवाओ तो। जब रेट सुनते हैं ना उसी में ऐसा लगता है कि यार खुद को आता तो कितना सही रहता। बट आईब्रो और इनके तो अफोर्ड कर सकते हैं। और मैं एक्चुअली कोशिश कर रही हूँ सीखने की, बट अभी तक मुझे आया नहीं है। <laughs> शिल्पा ने सिखाया भी था बट फिर भी मुझे आया नहीं, पता नहीं क्यों। शायद मैंने ज़्यादा कोशिश नहीं की <laughs> वरना तो क्या पता अगर पीछे पड़ जाती तो सीख ही लेती, बट बहुत ज़्यादा पीछे मैं पड़ी नहीं थी उसके। तो बस हो गए मेरे आईब्रो एंड अपर लिप्स भी। फिर शाम को मैंने बनाए आलू के पराठे। थोड़ा सा you know पेट को भी संतुष्ट करना ज़रूरी है और अपने आप की खुशी के लिए कुछ अच्छा अच्छा खाना भी ज़रूरी है। <laughs> तो क्योंकि आज मैंने अपने आप को पूरा दिन डेडिकेट किया था तो आलू के पराठे भी मेरी पसंद से ही <laughs> बनाए थे और खाए मैंने चटनी और अचार के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। और आज बहुत ही ऐसे अच्छा अच्छा सा फील हो रहा था और एकदम मसालेदार ये आलू के पराठे खा के ना एकदम मज़ा सा आ गया था। और अभी भी देखो गर्मा गर्म है, एकदम गर्मा गर्म तवे से निकालते ही मैं लेकर आई पहले कि किचन आज बाद में साफ़ करेंगे, पहले आलू के पराठों पर टूट पड़ो। और बहुत अच्छे से मैंने इन्जॉय किया एंड I hope आपको भी मेरा ये वीडियो ना पसंद आया हो। अगर आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। और बस बने रहो मेरे साथ। ये लीजिए आलू के पराठे खाओ आप तो, है ना, एकदम भरवा भरवा मसालेदार। मुझे तो बहुत ही टेस्टी लगे हैं, आपको कैसे लग रहे हैं बताना ज़रूर। तो मैं तो बहुत ही इन्जॉय किया मैंने इसको। तो बस वीडियो पसंद आया तो like, share and subscribe. Bye bye.